ये आपका जो ड्राइवर साइड की पावर विंडो है वो वन शॉट डाउन है। हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये जो लेफ्ट हैंड स्टॉक है, इस स्टॉक के अंदर इस स्टॉक के अंदर क्या क्या फीचर्स हैं, क्या क्या फंक्शन है उसके बारे में बताऊंगा। और ड्राइवर साइड में जो भी कंट्रोल्स हैं, ये ये वाले कंट्रोल्स और ये जो ड्राइवर साइड जो डोर है इसके जो कंट्रोल्स हैं इनके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों इससे पहले मैं वीडियो शुरू करूं, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो स्टॉक है, स्टॉक के अंदर आपको कुछ बेसिक और कुछ एडवांस फीचर मिलते हैं। जैसे अभी फिलहाल ये देखिए इस साइड में जो है ये जो पार्ट है, ये पार्ट गाड़ी की हेडलाइट को कंट्रोल करता है। और ये जो पार्ट है, ये पार्ट गाड़ी की जो लो बीम है, लो बीम को कंट्रोल करता है, उसके लेवल को अप या डाउन करता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पे जैसे आप इसको इस तरफ कर देंगे, ये देखिए ये जो अपनी साइड जो इसकी हेडलाइट के ऊपर जो एक आप निशान है, इसका मतलब ऑटोमेटिक हेडलैम्प जो है गाड़ी के ये एक्टिवेट हो जाएंगे यहाँ पे करने के बाद। यानी जैसे ही आप इस स्टॉक को यहाँ पे कर देंगे और जैसे ही अंधेरा हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर एक मैसेज आएगा ऑटोमेटिक हेडलैम्प एक्टिवेटेड। जैसे ही अंधेरा होगा वैसे ही एक मैसेज आएगा ऑटोमेटिक हेडलैम्प एक्टिवेटेड और आपकी गाड़ी की जो हेडलैम्प है वो हेडलैम्प ऑन हो जाएंगे जैसे ही अंधेरा हो जाएगा। लेकिन अगर आपको मैनुअल ऑन करना है दोस्तों तो सबसे पहले आप इसको इस साइड टर्न कीजिए, यहाँ पे आपकी पार्किंग लाइट ऑन हो गई और यहाँ पे आप इसको टर्न कीजिए तो आपकी जो हेडलैम्प है वो ऑन हो गए। ये देखिए यहाँ पे साइन भी आ गया। ये अभी लो बीम पे है, इसको नीचे कर देंगे आप, ये हाई बीम पे हो जाएगा, ये फिर से लो बीम, और ये दोस्तों ये पासिंग का सिग्नल है, इसको दोबारा से आप ऐसे कर देंगे ये बंद हो जाएगा। ये जो दोस्तों ये आप इसको जैसे ही आप इसको टर्न करेंगे ये गाड़ी की जो लो बीम है, लो बीम के लेवल को ऊपर या नीचे सेट कर देगा। और दोस्तों इस स्टॉक को आप जैसे ही आप नीचे या ऊपर करेंगे, जैसे आप इसको इस साइड इस साइड करेंगे दोस्तों, तो आपको पता है कि गाड़ी टर्न इंडिकेटर देने लग जाएगी। जैसे आप इसको नीचे करेंगे, देखिए गाड़ी ने लेफ्ट का इंडिकेटर दिया, और जैसे आप इसको ऊपर करेंगे गाड़ी ने राइट का इंडिकेटर दिया। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर एक और फंक्शन है Lane Change Indicator. ये एक फीचर है गाड़ी के अंदर। वो कैसे काम करता है दोस्तों वो मैं आपको अभी बताऊंगा। जैसे आप इसको नीचे करते हैं इस साइड, नीचे करने से पहले दोस्तों ये देखिए ये यहां तक आता है और ये इसको छोड़ देंगे तो ये बंद हो जाएगा। ये एक्चुअली दोस्तों ये पूरा नीचे करने से पहले बीच में एक पोजीशन आती है, आप इसको यहाँ पे करके छोड़ देंगे तो ये छह बार ब्लिंक करेगा, उसके बाद बंद हो जाएगा। ये देखिए, और इसको यहाँ पे करने के बाद जब तक आप पकड़ के रखेंगे ये तब तक ब्लिंक करेगा और जैसे आप छोड़ देंगे ये बंद हो जाएगा। दोस्तों अगर आप इसको बिल्कुल नीचे की तरफ कर देंगे तो ये स्टीयरिंग मैं आपको इंजन स्टार्ट करके मैं बता देता हूँ। अगर आप इसको बिल्कुल नीचे की तरफ करके छोड़ देंगे तो जैसे आप स्टीयरिंग को पूरा टर्न करेंगे, ये देखिए, और उसके बाद आप स्टीयरिंग को वापस मोड़ेंगे तो ये ऐसे बंद हो जाएगा। ऐसे सेम ये राइट से आप स्टीयरिंग को ऐसे करेंगे और उसके बाद दोबारा लेके आएंगे ऐसे, तो ये बंद हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इसके अलावा भी lane change lane change indicator के अंदर क्या है कि आप इसको सिर्फ यहाँ पे करके छोड़ दीजिए, ये छह बार ब्लिंक करेगा, उसके बाद बंद हो जाएगा। और आप इसको ऐसे पकड़ के रखेंगे तो ये तब तक ब्लिंक करता रहेगा जब तक आप इसको छोड़ नहीं देते। जैसे आप इसको छोड़ देंगे ब्लिंक करना बंद हो जाएगा। ऐसे दोस्तों राइट साइड में ये देखिए, या फिर आप इसको पकड़ के रखो तो ये तब तक ब्लिंक करेगा। ये यहाँ पे लेन चेंज इंडिकेटर है और और ऊपर कर देंगे तो दोस्तों फिर ये स्टीयरिंग के साथ काम करेगा। ये देखिए, ये देखिए। तो दोस्तों ये जो लेफ्ट हैंड स्टॉक है, ये उस स्टॉक के आपको कंट्रोल्स मैंने आपको बता दिए। लेन चेंज इंडिकेटर, ये आप इसको ऑटोमेटिक हेडलैम्प मोड में डालने के लिए, और ये मैनुअल हेडलैम्प इसके एक्टिवेट करने के लिए, और ये जो इसकी लो बीम है, लो बीम का लेवल सेट करने के लिए। यहाँ पे दोस्तों ये जो है ये फॉग लैम्प के साइंस हैं दोस्तों। ये जो है ये आगे के फॉग लैम्प का, ये पीछे के फॉग लैम्प का। और दोस्तों ये आइडल स्टार्ट स्टॉप एक्टिवेट करने के लिए ये इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन है। और दोस्तों दरवाजे के अंदर आपको ज़्यादा कुछ कंट्रोल नहीं मिलते। ये आपके जो ओ आर वी एम्स हैं, ओ आर वी एम को आप कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, अगर आपको ओ आर वी एम फोल्ड करने हैं तो आप इसको ऐसे सेंटर पोजीशन में लेके आइए, जैसे अभी ये सेंटर पोजीशन में है, और आप इसको पीछे की तरफ कर दीजिए। ये तो ये देखिए ओ आर वी एम जो इसके ये दोनों दोनों O R V M fold हो जाएंगे। और आप इसको दोबारा से यहाँ पे कर देंगे तो ओ आर वी एम इसके ओपन हो जाएंगे। और दोस्तों ओ आर वी एम को सेट करने के लिए अगर आपको लेफ्ट साइड का ओ आर वी एम सेट करना है तो आप इसको इधर कीजिए और फिर आप इसको जिस साइड लेके जाना चाहते हैं उस साइड आप इसको एडजस्ट कीजिए। देखिए जैसे आप इसको ऊपर करेंगे ये ऊपर हो जाएगा, जैसे आप इसको नीचे करेंगे ये नीचे हो जाएगा, जैसे आप इसको राइट करेंगे ये राइट हो जाएगा, और जैसे आप इसको लेफ्ट करेंगे ये लेफ्ट हो जाएगा। ऐसे ही दोस्तों लेफ्ट साइड वाला आप इसको लेफ्ट में कीजिए और वहां से आप इसको एडजस्ट कीजिए। देखिए तो दोस्तों ये ओ आर वी एम के कंट्रोल हो गए हैं, ये आपके पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं, ये आपका जो ड्राइवर साइड के पावर विंडो है वो वन शॉट डाउन है, आप इसको एक छोड़ देंगे तो ये पावर विंडो अपने आप आपकी नीचे हो जाएगी, लेकिन ऊपर करने के लिए आपको इसको अप करके रखना पड़ेगा।
और ये दोस्तों ये सेम फिर हर एक पावर विंडो के लिए अलग से स्विच है। और ये दोस्तों ये जो स्विच है, ये स्विच अगर आप ऑफ कर देंगे तो दोस्तों दूसरी जो पावर विंडो के स्विच है वो काम नहीं करेंगे। ये देखिए मैं बटन दबा रहा हूँ लेकिन पावर विंडो नीचे नहीं आ रही है। लेकिन जैसे इस बटन को मैं ऑन कर दूंगा तो ये देखिए पावर विंडो नीचे आनी शुरू हो गई। ये सेम दोस्तों ये जो पीछे के जो दरवाजे हैं, पीछे के दरवाजों में भी ये सेम काम करता है। तो दोस्तों ड्राइवर साइड में ये ही कंट्रोल्स आपको मिलते हैं गाड़ी के अंदर, इसके अलावा और कोई कंट्रोल नहीं है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।